नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में। भारत के इतिहास से संबंधित हम ऐसे प्रश्नों की चर्चा कर रहे थे जो कि cgpsc की परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है। तो पिछला जो वीडियो था, पिछले तीन वीडियोस में हम लोगों ने देखा कुछ क्वेश्चंस, और वो जो वीडियो था मैंने बोर्ड पर उसको लिया था, लेकिन अब जो है स्क्रीन रिकॉर्ड करके ही मैं ये वाले वीडियोस लेकर के आऊँगा। आप लोग इस सीरीज को काफ़ी पसंद कर रहे हो, इसके लिए thank you. तो आज के वीडियो में भी मैंने छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा पूछे गए भारतीय इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्न लेकर के आया हूं, जिसको हम लोग डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न लेते हैं। तो पहला प्रश्न जो कि cgpsc द्वारा पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है। बलबन जो कि क्या कहते हैं अपना जो गुलाम वंश का शासक था बलबन, और इसने बलबनी वंश की शुरुआत की थी। तो जो बलबन के संबंध में कुछ कथन दिया हुआ है, तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। तो देख लेते हैं। पहला कथन बोल रहा है कि उसने अर्थात बलबन ने नियाबत ए खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो यह कथन सत्य है या असत्य है, इसको जानने से पहले आपको यह समझना आवश्यक है कि ये जो नियाबत ए खुदाई ये क्या है। तो देखो, नियाबत ए खुदाई इसका मतलब होता है ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में, ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में। तो जो बलबन है, क्या उसने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो देखो, जो बलबन था ना, वह दिल्ली सल्तनत का पहला ऐसा सुल्तान था जिसने सुल्तान के राजत्व सिद्धांतों का सही तरीके से व्याख्या किया, उसका प्रतिपादन किया। मतलब कि जो राजा होता है, सुल्तान होता है, उसके राजत्व के सिद्धांत, मतलब कि वो किस तरह से राज कर रहा है, उसके क्या सिद्धांत है, तो उसको प्रतिपादित करने वाला पहला सुल्तान था गयासुद्दीन बलबन। तो गयासुद्दीन बलबन का ये मानना था कि जो सुल्तान है वो धरती पर ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में है। मतलब कि सीधे सीधे जो हम लोग पढ़ते हैं ना प्राचीन भारत के हिंदू शासकों के विषय में, जो दैवीय सिद्धांत, राजत्व का दैवीय सिद्धांत, मतलब जो राजा है उसको जो है देवताओं ने बोला है शासन करने के लिए कि तुम जो है हमारी तरफ से प्रजा प्रशासन करो, तो उस टाइप से। तो जो गयासुद्दीन बलबन था उसने राजत्व के दैवीय सिद्धांतों को प्रतिपादित किया कि जो सुल्तान है वो ईश्वर का प्रतिनिधि है। तो ये जो नियाबत खुदाई है वही ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में शासन करने वाला, तो इस चीज को गयासुद्दीन बलबन ने प्रतिपादित किया था। तो ध्यान रखेंगे, कई बार ये पूछा गया है। तो नियाबत ए खुदाई, कई सारे बच्चे इसको नहीं जानते रहे होंगे और जो राजत्व का दैवीय सिद्धांत है उसको जान रहे थे होंगे। तो आप लोग नियाबत ए खुदाई को ध्यान में रखेंगे। तो ये वाला कथन आपका सही हो जाएगा। दूसरा कथन बोल रहा है उसने अर्थात बलबन ने इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ किया। तो इक्तादारी व्यवस्था, देखो इक्तादारी व्यवस्था ये क्या था कि इस व्यवस्था के अंतर्गत जो दिल्ली सल्तनत है उसको अलग-अलग इक्तों में बांट दिया गया। इक्ता आप इसको जो है एक प्रांत बोल सकते हो, एक क्षेत्र बोल सकते हो। जैसे कि आज के समय में हमारा जो भारत है विभिन्न राज्यों में बटा हुआ है, फिर वे जो राज्य हैं विभिन्न जिलों में बटे हुए हैं, फिर जिले जो है ब्लॉक में बटे हुए हैं, फिर गांव होते हैं, इस टाइप से। तो इक्ता जो है एक प्रकार की प्रशासनिक इकाई होती थी और इक्ता का जो प्रमुख होता था, शासक होता था, वो कहलाता था इक्तेदार, जो इक्ता का प्रमुख अधिकारी इक्तेदार। तो इस व्यवस्था का प्रारंभ क्या बलबन ने किया था? तो नहीं, इस व्यवस्था का जो प्रारंभ है वो दिल्ली सल्तनत के दूसरे शासक या कहें तीसरे इल्तुतमिश द्वारा इसको शुरू किया गया था। इल्तुतमिश कई बार पूछा जा चुका है इक्ता व्यवस्था, तो इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था की शुरुआत की थी। तो ये आपका जो है गलत हो जाएगा, तो आंसर यही हो जाएगा आपका। आंसर क्या होगा? यही होगा। तो जो सही नहीं है वो पूछ रहा है ना, तो यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब। तीसरा ऑप्शन भी देख लेते हैं, उसने तुर्कान ए चिहालगानी प्रभाव समाप्त किया, मतलब कि बलबन ने तुर्कान ए चिहालगानी प्रभाव को समाप्त किया। तो तुर्कान ए चिहालगानी था क्या? देखो जो तुर्कान ए चिहालगानी है ना, ये 40 तुर्क गुलामों की एक संस्था थी या फिर कहें एक गुट था, और इसकी स्थापना किसने की थी? इसी इल्तुतमिश ने की थी। और इसने ना इल्तुतमिश ने 40 स्पेशल तुर्क गुलामों को इकट्ठा किया, उनका एक ग्रुप बनाया और उनको ना कई सारे वो अधिकार देता था, और जो बलबन है वो भी इसी में पहले शामिल था। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखेंगे। तो जो बलबन है उसने इस तुर्कान ए चिहालगानी के प्रभाव को समाप्त किया, ये बिल्कुल सही है। आखिरी पॉइंट है, उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया। तो देखो जो बंगाल है ना, उसको कुतुबुद्दीन ऐबक के एक साथी जलालुद्दीन खिलजी उसने जो है जीता था। जलालुद्दीन खिलजी, सॉरी जलालुद्दीन खिलजी नहीं, कुतुबुद्दीन, क्या नाम था यार उसका, बख्तियार खिलजी, बख्तियार खिलजी, माफी चाहूंगा मैं जलालुद्दीन खिलजी बोल रहा हूं, वो तो अलाउद्दीन खिलजी का चचा था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का एक साथी था बख्तियार खिलजी। तो बख्तियार खिलजी जो है बिहार बंगाल इनको जीत लेता है, और बख्तियार खिलजी ने ही नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों को नष्ट किया था। तो बंगाल जो है दिल्ली सल्तनत का हिस्सा था, लेकिन उस समय ट्रांसपोर्ट के साधन उतने अच्छे थे नहीं, तो दिल्ली से बंगाल की दूरी काफ़ी दूर थी। तो जो बंगाल के जो होते थे वहां पर जो भी करता धरता होते थे वो जो है लगातार विद्रोह करते रहते थे। तो बलबन के टाइम पर भी विद्रोह हुआ और इसके समय में इस विद्रोह को कुचल भी दिया गया और इसने अपने पुत्र बुगरा खां को बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था। तो ये भी बिल्कुल सही है। तो क्या गलत है? इक्तादारी व्यवस्था वाला। तो ध्यान रखेंगे ये सारी चीजें, जितनी भी बातें मैं बता रहा हूं ना सब परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के साथ पास अपना राजदूत भेजा? तो देखो विजयनगर साम्राज्य दक्षिण भारत का एक राज्य था, साम्राज्य था। तो विजयनगर साम्राज्य के किसी शासक ने चीन, चाइना, उस जो जहां से कोरोना वायरस आया है ना, तो वहां पर अपना एक राजदूत भेजा। तो उस शासक को आपको पहचानना है। तो ऑप्शन दिया हुआ है हरिहर बुक्का, सॉरी हरिहर प्रथम, बुक्का प्रथम, कृष्णदेव राय और सालुव नरसिंह। तो यहां पर जो पहला ऑप्शन है हरिहर और बुक्का, इन दोनों ने ही सन 1336 में विजयनगर साम्राज्य की नींव रखी थी तुंगभद्रा नदी के तट पर। और इस समय दिल्ली सल्तनत का सुल्तान कौन था? मुहम्मद बिन तुगलक, जो कि तुगलक वंश का शासक था। सब चीज पूछा हुआ है देखो। तो 1336 में इन्होंने जो है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। और पहले चूंकि दो भाई हैं तो पहले राजा कौन बना? तो पहला राजा बनता है हरिहर प्रथम, उसके बाद उसका भाई बनता है बुक्का प्रथम। जब हरिहर प्रथम की डेथ हो जाती है तो फिर बुक्का प्रथम शासक बनता है और इसी बुक्का प्रथम ने चीन में अपना एक राजदूत भेजा था। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बुक्का प्रथम। उसके बाद दिया हुआ है कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय जो कि तुलु वंश का था। देखो जो विजयनगर साम्राज्य था ना, इसमें चार राजवंशों ने शासन किया था। जैसे कि दिल्ली सल्तनत में पांच राजवंशों ने शासन किया था। आ, अपना जो गुलाम वंश हो गया, खिलजी वंश हो गया, तुगलक वंश हो गया, सैयद वंश हो गया, लोदी वंश हो गया। तो वैसे ही इस विजयनगर साम्राज्य में चार राजवंशों ने शासन किया। पहला था आपका संगम वंश। तो ये जो हरिहर और जो बुक्का जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की, तो इन्होंने वहां पर संगम वंश की नींव रखी। इसके बाद संगम वंश के बाद आता है सालुव वंश। सालुव वंश, सालुव वंश का संस्थापक कौन था? ये सालुव नरसिंह। उसके बाद आता है तुलुव वंश, तुलुव वंश। और ये जो तुलुव वंश है ना, इसका संस्थापक कौन था? तो वीर नरसिंह इसका संस्थापक था तुलुव वंश का। तुलुव वंश के बाद आता है चौथा अरविडु वंश। यही लिख देता हूं मैं, अरविडु वंश, अरविडु वंश, ये जो है चौथा वंश था। तो इनका क्रम भी आप लोगों को याद रखना है, संगम, सालुव, तुलुव, अरविडु। तो ये चार राजवंश थे जिन्होंने कहां पर शासन किया? अपने इस विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत। तो सालुव नरसिंह ये जो है अपना आ, क्या कहते हैं, सालू वंश का संस्थापक था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुगल काल के निम्न युद्धों का काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो देखो जो ऐसा क्रोनोलॉजी वाला है ना, काल क्रम में जमाइए, बहुत बहुत पूछा जाता है। तो आप लोग जितने भी युद्ध है ना उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसका टाइम क्या था ये आप लोग देखिए किसके किसके बीच हुई थी और कौन जीता, कौन सी संधि हुई, ये जो है अक्सर पूछा जाता है। मैंने ना इस पर डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, जितने भी युद्ध हैं, जितने भी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण युद्ध हैं, सबको मैंने जो है एक क्रम से बताया हुआ है, आप लोग उसको देखिएगा। मैं होगा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, तो आप लोग उसको देखिएगा। तो देख लेते हैं कि इनका कालक्रम क्या है। तो पहला दिया हुआ है घाघरा, घाघरा का युद्ध, दूसरा दिया है खानवा का युद्ध, चौथा तीसरा दिया है चौसा का युद्ध, चौथा दिया है सामूगढ़ का युद्ध। तो इनमें से सबसे पहले कौन सा युद्ध हुआ था? खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध, ये युद्ध कब हुआ था? तो 1527 में। कब हुआ था? 1527 में। किन के बीच लड़ा गया था? बाबर और राणा सांगा के बीच। राणा सांगा जो कि मेवाड़ के शासक थे, और इस युद्ध में राणा सांगा की हार हो जाती है, बाबर जीत जाता है। उसके बाद दूसरे नंबर पे हुआ था घाघरा का युद्ध। घाघरा का युद्ध ये कब हुआ था? तो ठीक पानीपत खानवा के युद्ध के बाद, सॉरी सॉरी इसके एक वर्ष बाद, मतलब कि पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा का युद्ध किनके बीच हुआ था? एक तरफ था बाबर और दूसरी तरफ थे अफगानों की शक्ति। तो यहां पर बाबर जीत जाता है, अफगान हार जाती हैं। अच्छा, जो बाबर था ना उसका इन दो युद्धों के अलावा और दो युद्ध भी हुए थे। पहला था पानीपत की लड़ाई जो 1526 में हुआ था इब्राहिम लोदी के विरुद्ध, जिसमें इब्राहिम लोदी हार जाता है प्लस वो मारा भी जाता है। दिल्ली सल्तनत का एकमात्र शासक जो युद्ध क्षेत्र में मारा गया था वो था इब्राहिम लोदी। तो ये पानीपत की पहली लड़ाई। उसके बाद होता है ये खानवा का युद्ध। उसके बाद चंदेरी का युद्ध 1528 में चंदेरी का जो राजपूत शासक था मेदिनी राय, उसके विरुद्ध बाबर ने लड़ाई लड़ी थी। तो बाबर के चार युद्ध आप लोगों को याद रखने क्रमशः, और भी उसने युद्ध लड़े थे, लेकिन ये जो चार युद्ध थे ना अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है, क्रोनोलॉजी क्रम से जमाइए। तो पानीपत का युद्ध 1526 में इब्राहिम लोदी के विरुद्ध, उसके बाद खानवा का युद्ध पंद्रह में, उसके बाद चंदेरी का युद्ध पंद्रह में और घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में। तो ये दो हो गए। तो पहले नंबर पे कौन आएगा? खानवा। दूसरे नंबर पे कौन आएगा? घाघरा। मतलब कि दो एक, तो इन दोनों में दिख रहा है ना दो एक। आगे अगला देख लेते हैं चौसा का युद्ध। चौसा का युद्ध ये हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में किनके बीच हुआ था? एक तरफ था बाबर का बेटा और अकबर का पिता हुमायूं, और वो किसके विरुद्ध लड़ रहा था? शेर शाह सूरी के विरुद्ध। और यहां पर ना हुमायूं की हार हो जाती है, शेर शाह सूरी जीत जाता है। इसके ठीक एक वर्ष बाद कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध होता है, मतलब कि कन्नौज के अंदर कोई गांव है बिलग्राम, जहां पर यह लड़ाई हुई थी, तो इसको बिलग्राम का युद्ध भी बोला जाता है, कन्नौज का युद्ध भी बोला जाता है। यह युद्ध हुआ था 1540 में, वही हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच। और इस युद्ध में ना हुमायूं बुरी तरह से हार जाता है और उसको भारत छोड़ करके भागना भी पड़ जाता है। फिर शेरशाह सूरी अपना सूर्यवंश की स्थापना करता है। तो ये चौसा का युद्ध तीसरे नंबर में। उसके बाद सामूगढ़ का युद्ध। सामूगढ़ का युद्ध कब हुआ था? तो पन सोलह सौ अट्ठावन में। कब हुआ था? सोलह सौ अट्ठावन में। और ये ना जो मुगल शहजादे हैं उनके बीच जो उत्तराधिकार का युद्ध लड़ा जाता था उससे संबंधित है सामूगढ़ का युद्ध। देखो क्या था कि जो औरंगजेब है ना, सॉरी जो शाहजहां है वो अचानक बीमार पड़ जाता है और उसको लगता है कि भाई अब अब तो अपना टाइम आ गया, अपना टाइम आएगा। तो शाहजहां अपने बड़े बेटे दारा शिकोह उसको बोलता है कि अब तुम संभालो, तुम्हारे हाथ में है सब कुछ। और जैसे ही शाहजहां के अन्य पुत्रों को अर्थात दारा शिकोह के दूसरे भाइयों को पता चलता है कि अब्बा जो है बीमार पड़ गए हैं, मरने वाले हैं, खटिया पकड़ लिए हैं, बड़े भैया को जो है सत्ता सौंप दी, ऐसे कैसे सौंप सकते हैं भाई, हम भी तो हैं। और बाकी जो तीनों भाई थे, तीन भाई, टोटल चार बेटे थे शाहजहां के, सबसे बड़ा दारा शिकोह, फिर औरंगजेब, शाह शुजा, मुराद। तो दारा शिकोह को जब युवराज घोषित कर दिया जाता है, उत्तराधिकार घोषित कर दिया जाता है औपचारिक रूप से, तो फिर बाकी जो भाई होते हैं वो लोग भी सत्ता प्राप्ति की लालसा रखते थे। तो फिर उत्तराधिकार का युद्ध छिड़ जाता है। शाह शुजा जो कि दारा शिकोह के बाद था शायद, और जो औरंगजेब है ना वो शायद तीसरे नंबर में था और मुराद शायद चौथे चौथे नंबर पर था। तो जो शाह शुजा है जो कि उस समय बंगाल का गवर्नर के रूप में शासन कर रहा था, वो अटैक कर देता है दारा शिकोह के ऊपर। लेकिन बहादुरपुर नामक स्थान पर दारा शिकोह जो है शाह शुजा को परास्त कर देता है। शाह शुजा वापस बंगाल भाग जाता है। इसके बाद दारा शिकोह अपने छोटे भाई मुराद को लेकर के औरंगजेब से भिड़ने के लिए आ जाता है। औरंगजेब ने क्या बोला पता है अपने छोटे भाई मुराद को, जो कि उस समय गुजरात का गवर्नर था और औरंगजेब दक्षिण का गवर्नर था। तो औरंगजेब बोलता है मुराद बख्श को कि भाई तुम बनोगे राजा, तुम बनोगे बादशाह। तो वो जो है अपने भाई को लेकर के आता है दारा शिकोह के खिलाफ। धर्मत का युद्ध होता है, धर्मत का युद्ध उज्जैन के निकट है धर्मत का युद्ध। और इसमें दारा शिकोह की जो सेना है, जिसमें जो मारवाड़ के राजा जसवंत सिंह भी होते हैं, बुरी तरह से हार जाते हैं। तो औरंगजेब जीत जाता है, दारा शिकोह हार जाता है। इसके बाद दूसरी लड़ाई होती है दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच, वो थी सामूगढ़ की लड़ाई, सामूगढ़ की लड़ाई। और इस युद्ध में ना दारा शिकोह बुरी तरह से हार जाता है और वो जो है लज्जावश अपने पिता के पास भी नहीं जाता है, मतलब उसका जो पिता था ना शाहजहां, उसके पास भी नहीं जाता है, भाग जाता है। और औरंगजेब जो है आगरे के किले पर अधिकार कर लेता है। उस समय भले राजधानी दिल्ली थी, लेकिन जो शाहजहां था वो आगरे में था, तो आगरे में अधिकार कर लेता है। और जो अपना जो शाहजहां है वो बोलता भी है औरंगजेब को कि मैं तुमको उत्तराधिकारी बना दूंगा, लेकिन जो औरंगजेब था ना बड़ा शक्की किस्म का व्यक्ति था, वो शाह शाहजहां को कैद कर लेता है, नजरबंद कर देता है और अपने छोटे भाई मुराद की हत्या कर देता है और खुद राजा बन जाता है, अपना राज्याभिषेक करवा लेता है। तो सामूगढ़ का युद्ध ये कब हुआ था? मई सोलह सौ अट्ठावन में। और इसी युद्ध के पश्चात शाहजहां को नजरबंद किया गया, मुराद को मार दिया गया और औरंगजेब ने अपना राज्याभिषेक करवाया। इसके बाद चौथा युद्ध लड़ा जाता है खजुआ का युद्ध। खजुआ का युद्ध ना, जो शाह शुजा जो बंगाल का गवर्नर था वो औरंगजेब के ऊपर अटैक करता है, लेकिन औरंगजेब जो है खजुआ के युद्ध में शाह शुजा को बुरी तरह से हरा देता है और शाह शुजा जो है बंगाल भाग जाता है और वहीं जंगल में भटकते हुए उसकी डेथ हो जाती है। इसके बाद पांचवी लड़ाई लड़ी गई थी देवराई का युद्ध, मार्च सोलह सौ उनसठ में। अच्छा, ये जो खजुआ का युद्ध हुआ था ना, ये भी सोलह सौ उनसठ में हुआ था, फरवरी सोलह सौ उनसठ में। पहले के जो तीन युद्ध थे, बहादुरपुर का युद्ध, धर्मत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, ये सोलह सौ अट्ठावन में, और खजुआ और देवराई का युद्ध सोलह सौ उनसठ में। देवराई के युद्ध में दारा शिकोह अंतिम रूप से हार जाता है और वो पकड़ लिया जाता है। औरंगजेब फिर उसको कैद कर लेता है, बाद में औरंगजेब उसकी हत्या करवा देता है। फिर औरंगजेब एक बार फिर से दिल्ली में अपना राज्याभिषेक करवाता है। देखो, एक युद्ध से मैंने कितने सारे युद्ध बता दिए, लेकिन ये सब इंपॉर्टेंट है। ये जो मैंने अभी बताया ना, जो पांच युद्ध जो बताए मैंने उत्तराधिकार वाले, इसको भी अक्सर पूछा जाता है क्रोनोलॉजी के रूप में, तो आप लोग याद रखेंगे। सबसे पहले हुआ था बहादुरपुर का युद्ध, फिर धर्मत का युद्ध, फिर सामूगढ़ का युद्ध, फिर खजुआ का युद्ध, फिर देवराई का युद्ध। तो अपने क्वेश्चन पर आते हैं। तो सबसे पहले खानवा, फिर घाघरा, फिर चौसा, फिर शामूगढ़, मतलब कि दो एक तीन चार, दो एक तीन चार, ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सुमेलित कीजिए। तो फिर से ये मुगल साम्राज्य से ही क्वेश्चन है, सुमेलित करना है। एक तरफ जो है मुगल बादशाहों के नाम दिए हुए हैं, दूसरी तरफ उनके मकबरों का स्थान दिया हुआ है। तो बाबर, बाबर का मकबरा कहाँ पर है? मैंने बताया था बाबर जिसकी मृत्यु हुई थी कब? पंद्रह सौ तीस में। पानीपत का युद्ध लड़ता है, खानवा का युद्ध लड़ता है, चंदेरी का युद्ध लड़ता है, घाघरा का युद्ध लड़ता है। बाबर आया, पानी पिया, खाना खाया, चंदा दिया, घर गया, सो गया। लेकिन उसको आराम बाग, जो आगरा का आराम बाग है, वहां दफनाया गया। वहां उसको मजा नहीं आया, आराम नहीं आया। कहाँ ले जाया गया? उसके पहले के स्थान जहां उसको बहुत अच्छा लगता था, काबुल, काबुल में ले जाया गया। तो यहां पर बाबर की आ, का मकबरा। उसके बाद हुमायूं, हुमायूं का मकबरा कहाँ है भाई? हुमायूं जो है शेर शाह सूरी से हार करके भाग गया, चौसा का युद्ध लड़ा, बिलग्राम का युद्ध लड़ा, भाग गया। लेकिन जैसे तैसे लुढ़कते पुड़कते वो जो है फिर से दिल्ली का तख्त प्राप्त कर लेता है। और कब प्राप्त किया था इसने? पंद्रह सौ पचपन में। लेकिन एक साल बाद ही, मतलब कि पंद्रह सौ छप्पन में हुमायूं जो है पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिर जाता है, लुढ़कते लुढ़कते नीचे गिर जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। तो इसका जो मकबरा कहाँ है? दिल्ली में है।
उसके बाद अकबर, अकबर जिसकी राजधानी सिकंदरा थी, फतेहपुर सीकरी थी, थोड़े समय के लिए लाहौर भी थी, तो इसको आगरे से बड़ा प्यार था। आगरे में किले का इसने निर्माण करवाया। आगरे के निकट में ही है सिकंदरा, तो इसकी जो, इसका जो मकबरा है सिकंदरा में है। उसके बाद जहांगीर, जहांगीर जो है ये लाहौर में, मतलब ये जो है अपने अंतिम समय में काफ़ी बीमार चल रहा था, तो उस समय के जो डॉक्टर थे, मतलब कि जो भी वैद्य हकीम थे, उन्होंने बोला थोड़ा हवा पानी बदलिए, पहाड़ों की सैर करिए। तो ये कश्मीर गए हुए थे, नूरजहां भी साथ में थी और वहीं इसका जो है डेथ हो जाता है। मतलब कि जब वापस लौट रहे थे ना लाहौर होते हुए, तो लाहौर के आसपास इसका डेथ हो जाता है और वहीं इसको दफना दिया जाता है। तो इसका जो है डी। तो ऐसे में क्या इसका जोड़ी होगा, आप लोग मिला लीजिए, ए का दो और उसके बाद बी का, बी का बी मतलब कि एक, हाँ दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, आप लोग देख लीजिएगा दो एक चार तीन कहाँ पर है, दो एक चार तीन, ये आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी जोड़ी सुमेलित है, कौन सी जोड़ी सुमेलित है। देखो सुमेलित है सुमेलित नहीं है, इसमें ना ध्यान रखिएगा, मेरे से भी कई बार मिस्टेक होता है, सुमेलित है सुमेलित नहीं है, उसको ध्यान से देखिएगा। तो सुमेलित है, तीन गलत होगा एक सही होगा। देखते हैं, लार्ड कार्नवालिस रेगुलेटिंग एक्ट बोल रहा है भाई, लार्ड कार्नवालिस के समय में रेगुलेटिंग एक्ट आया था क्या? नहीं आया था ना। लार्ड कार्नवालिस, इसका शासनकाल कब से कब तक था? 1786 से सत्रह सौ तिरानवे के बीच। इसने तो स्थायी बंदोबस्त लागू किया था ना, और इसी को बोला जाता है सिविल सेवा का जनक, पुलिस सेवा का जनक, स्थायी बंदोबस्त अथवा जमींदारी प्रथा का जनक। रेगुलेटिंग एक्ट तो इसके समय था ही नहीं। रेगुलेटिंग एक्ट किसके टाइम पर आया था? वारेन हेस्टिंग्स के टाइम पर 1773 में। तो ये गलत हो गया। सही कौन सा सुमेलित है ये बताना है आपको, सही वाला। लॉर्ड वेलेजली स्थायी बंदोबस्त, अभी मैंने बताया स्थायी बंदोबस्त तो लॉर्ड कार्नवालिस से संबंधित है, तो ये भी गलत होगा। वेलेजली ने कौन सी स्कीम चलाई थी? उसका सहायक संधि, वो जो है दूसरे राज्यों के साथ सहायक संधि करता था और उनमें कई सारे अपने क्या कहते हैं शर्त थोप देता था कि हमारी सेना आपके यहाँ रहेगी, हमारा एक आदमी आपके यहाँ ब्रिटिश रेजिडेंट के रूप में रहेगा, आपकी विदेश नीति को हम लोग कंट्रोल करेंगे, किसी दूसरे यूरोपीय को, अंग्रेजों के अलावा किसी भी दूसरे यूरोपीय को आप लोग अपने यहाँ नौकरी पर नहीं रखोगे। ये तमाम शर्तें जो है सहायक संधि स्वीकार करने वाले राजा को माननी होती थी। किसने शुरू किया था? लॉर्ड वेलेजली ने। उसके बाद है लॉर्ड एलनबरो। लॉर्ड एलनबरो जो कि 1842 से 1844 तक भारत का गवर्नर जनरल था। तो इसी के समय में ना सिंध को जीता गया था। चार्ल्स नेपियर इसी को जो है भेजा गया था यहाँ पर सिंध को जीतने के लिए। तो ये वाला आपका जो है सही हो जाएगा। अगला दिया हुआ है लॉर्ड डलहौजी प्रथम अफगान युद्ध। लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे अफगान युद्ध हुआ था? ना ना ना, ना ये गलत है। अफगान युद्ध किसके टाइम पर हुआ था? आ, क्या नाम था उसका, ऑकलैंड, लॉर्ड ऑकलैंड ना, हाँ, इसके टाइम पे हुआ था ना आंग्ल अफगान युद्ध। इसके समय लॉर्ड डलहौजी के समय तो कौन सा युद्ध हुआ था, मराठा सिखों के साथ इसने लड़ाई की थी, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध। इसके अलावा बर्मा के साथ इसकी लड़ाई हुई थी, द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ बावन में, और अठारह सौ अड़तालीस में आंग्ल सिख युद्ध। इसके अलावा सिक्किम, सिक्किम के साथ भी इसने, इसके मनमुटाव थे ना, सिक्किम को इसने हड़प लिया था। उसके बाद अवध, अवध के नवाब को कुशासन का आरोप लगा करके पूरे अवध को इसने हड़प लिया था। इसके अलावा इसने हड़प नीति चला रखी थी, जिसके अनुसार किसी भी राजा का अगर कोई बेटा नहीं है तो उसके राज्य को हड़प लेता था। इसने पूरा का पूरा झांसी राज्य हड़प लिया, सतारा को हड़प लिया, जैतपुर को हड़प लिया, संबलपुर को हड़प लिया, नागपुर जैसे बड़े राज्य को हड़प लिया था। तो इसके समय में आंग्ल अफगान युद्ध नहीं हुआ था। तो ये भी गलत है, जो चीजें बता रहा हूं ध्यान में रखेंगे। तो क्या इसका सही हो जाएगा, लॉर्ड एलनबरो सिंध का विलय। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। पढ़िए भाई ध्यानपूर्वक, तो पढ़ लेते हैं। पहला बोल रहा है ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता था। ब्रह्म समाज संस्थापक कौन थे? राजा राममोहन राय जी ना। राजा राममोहन राय जिन्होंने सती प्रथा का घोर विरोध किया, और राजा राममोहन राय से प्रभावित होकर के, प्रेरित होकर के तत्कालीन गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बैंटिक, उन्होंने जो है अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया। तो इसी इन्हीं राजा राममोहन राय जी के द्वारा अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज नामक संस्था की स्थापना की थी। और जो राजा राममोहन राय थे वो पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे, साथ ही साथ भारतीय धर्म, भारतीय समाज में जो भी कुरीतियां फैली हुई थी, जैसे कि सती प्रथा हो गया और वैसे ही तमाम बहुत सारी कुरीतियां थी, तो उनका इन्होंने घोर विरोध किया। और ये ना बहुदेववाद के विरोधी थे, मतलब कि हमारे हिंदू धर्म में क्या होता है, बहुत सारे देवताओं की पूजा की जाती है, तैंतीस करोड़ देवी देवता बोला जाता है। तो इन्होंने जो है ना एकेश्वरवाद पर बल दिया कि भैया ईश्वर एक है, चाहे वो जीसस हो, चाहे वो हमारे कृष्ण हो, चाहे राम हो, सब जो है एक है, ईश्वर एक है। एकेश्वरवाद पर इन्होंने बल दिया। और इनका जो डेथ हुआ था कहाँ, इंग्लैंड में हुआ था ना, ब्रिस्टल में। अच्छा, एक चीज मजे की बात यह है कि जो राजा राममोहन राय थे ना, भारतीय समाज में व्याप्त बुराइयां, कुरीतियों, इनके प्रबल विरोधी थे। और उस समय एक ऐसी मान्यता थी कि कोई भी हिंदू अगर समुद्र को लांघेगा, सागर को लांघेगा, सागर को पार करके सागर के उस पार जाएगा तो उसका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, उसके साथ कुछ भी बुरा हो सकता है, ऐसा बोला जाता था, ऐसी मान्यता थी। तो बहुत सारे जो भारतीय सैनिक थे उस टाइम पे अंग्रेज जो है लड़ने के लिए बाहर भेजते थे, जैसे कि हम लोगों ने पिछले वाले वीडियो में देखा था आंग्ल बर्मा युद्ध में कि जब अठारह सौ बावन में जो डलहौजी है वो, सॉरी अठारह सौ बावन में नहीं, 1824 में लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम पर जब बर्मा पर अटैक किया गया और समुद्री रास्ते से सैनिकों को भेजा गया, लेकिन जो सैनिक है मना कर देते हैं कि भाई हमारे धर्म में तो समुद्र को लांघना मना है, हम लोग कैसे लांघ सकते हैं। तो उस समय समुद्र को लांघना हिंदू धर्म के विरुद्ध था। तो राजा राममोहन राय जब इनके पास उस समय के मुगल बादशाह अकबर द्वितीय का ऑफर आता है कि तुम जो है मेरे दूत बन करके ब्रिटेन जाओगे वहां के शासक के पास और मेरी जो है जो पेंशन मुझको दे रही है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उसको बढ़ाने की बात करोगे। तो राजा राममोहन राय तैयार हो जाते हैं और जो अकबर द्वितीय थे वो राजा राममोहन राय से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे उनके कार्यों से, तो उन्होंने राजा राममोहन जी को राजा की उपाधि दी। देखो जो राजा राममोहन राय थे ना वो कहीं के राजा नहीं थे, उनको राजा की उपाधि मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने दिया था और अपना दूत बना करके उनको इंग्लैंड भेजा था। सारा खर्चा उन्होंने ही उठाया था। तो अब जो है राजा राममोहन राय पूरे लोगों को बोलते हैं कि मैं समुद्र पार करके इंग्लैंड जाऊंगा और सकुशल अपने देश वापस लौट के आऊंगा। लेकिन होता क्या है, वहां पर उनकी डेथ हो जाती है। ब्रिस्टल एक स्थान है, वहां उनको दफना दिया जाता है। तो जो मतलब बोले थे कि भाई समुद्र को लांघने से कुछ नहीं होता है, तो यहाँ पर आप लोग देखिए कि वो जो है समुद्र लांघ करके गए और वहां उनकी डेथ हो गई। तो भारतीय लोगों ने क्या सोचा होगा कि भाई ये तो बिल्कुल सही है कि समुद्र लांघोगे तो आपके साथ बुरा ही होगा, तो इस टाइप से भी चीज़ें हुई थी, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। अगला जो पॉइंट है तो ये सही है बिल्कुल, जो एकेश्वरवाद का समर्थन था ये बिल्कुल सही है। दूसरा बोल रहा है आर्य समाज में, आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया। आर्य समाज क्या था, तो जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी थे उन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने एक पुस्तक की भी रचना की थी, सत्यार्थ प्रकाश, और इन्होंने एक नारा दिया था वेदों की ओर लौटो। और आ, क्या नाम, स्वामी दयानंद सरस्वती ही पहले भारतीय हैं जिन्होंने अपने पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश में स्वराज का जिक्र किया था। इन्होंने ना भारतीय समाज में कई सारे सुधार संबंधी कार्य किए, जिनमें से एक शिक्षा के विकास में भी योगदान था। और इन्हीं के जो आगे चल करके जो चेले चपाटे हुए ना, अपने जो लाला लाजपत राय जी भी आर्य समाज से जुड़े हुए थे, तो उन लोगों के द्वारा दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल खोला गया, जिसको डीएवी स्कूल बोला जाता है ना, डीएवी इंग्लिश मीडियम स्कूल। तो वो जो है आर्य समाज के बाद में जो हुई कार्यकर्ता उनके द्वारा स्थापित किया गया था। तो शिक्षा के विकास में इन्होंने बहुत योगदान दिया था। और ये जो है ना, जो भारतीय सनातन संस्कृति है, मतलब कि इनका कहना ये था कि वेदों की ओर लौटो, मतलब कि अभी जो कर्मकांड है वो सब जो है वेदों में नहीं दिया हुआ है, आप वेदों को पढ़िए, वेदों में जो बोला गया है वैसा हमको जीना है, इनका ये बोलना था। और इन्होंने ना जो गौ सेवा मतलब कि गौ हत्या पर प्रतिबंध, सॉरी गौ हत्या, उसमें गौ हत्या बड़ा होता था, तो इन्होंने जो है उस चीज़ को बंद करवाने का भी कार्य किया बड़े स्तर पर, और मतलब कि गौ सेवा को इन्होंने प्रमोट किया, गाय हमारी माता है ये बोल करके। दूसरा चीज इन्होंने ये किया कि उस टाइम पे बहुत सारे हिंदू जो हैं क्रिश्चियन धर्म अपना रहे थे, तो इन्होंने उन क्रिश्चियन धर्म में परिवर्तित हुए हिंदुओं को वापस जो है हिंदू धर्म में शामिल किया, इसको शुद्धि आंदोलन बोला गया। तो ये सारा कुछ याद रखिएगा। अगला है रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद जी ने की थी, बिल्कुल सही है, स्वामी विवेकानंद जी इन्होंने जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। इनके गुरु थे रामकृष्ण परमहंस, तो उन्हीं के नाम पर इन्होंने जो है इस मिशन की स्थापना की थी। सन अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो शहर में जो महाधर्म सम्मेलन आयोजन हुआ था, वहां पर स्वामी विवेकानंद जी ने भारत की तरफ से हमारे हिंदू धर्म को प्रेजेंट किया था। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, तो ये भी बिल्कुल सही है, तो तीनों सही है, तो एक उपरोक्त सभी सत्य है, ऑप्शन द आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अशोक के स्तंभ लेख कहां से प्राप्त नहीं हुए हैं? कहां से प्राप्त नहीं हुए हैं? तो देखते हैं कहां से प्राप्त नहीं हुए। वैसे अशोक के ना जो स्तंभ लेख हैं उनकी संख्या कितनी है? सात। सात स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं, चौदह वृहद शिलालेख प्राप्त हुए हैं और भी बहुत सारे छोटे मोटे अभिलेख शिलालेख प्राप्त हुए हैं। इनके जो अभिलेख है ना उसको अलग अलग भागों में बांटा गया है, वृहद शिलालेख, लघु शिलालेख, स्तंभ लेख, लघु स्तंभ लेख। तो जो स्तंभ लेख मिले हैं उनकी संख्या सात बताई गई है, सात है। तो आपको बताना है कि कौन से स्थान से इनका स्तंभ लेख नहीं मिला। लौरिया नंदगढ़, लौरिया नंदगढ़ जो कि चंपारण्य बिहार में है, चंपारण्य, तो वहां पर है लौरिया नंदगढ़, यहां से इनका स्तंभ लेख मिला है। लौरिया अरराज ये भी चंपारण्य में है, यहां से भी इनका स्तंभ लेख मिला है। उसके बाद है रामपुरवा, ये भी ना चंपारण्य में है। तीनों स्थान बिहार के चंपारण्य में है और इन तीनों से ही अशोक के स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं। लेकिन जो पटना, जो कि अशोक के समय में पाटलिपुत्र के नाम से जाना जाता था, जो कि उनकी राजधानी भी थी, मौर्यों की राजधानी थी ना पाटलिपुत्र, यहां से कोई भी स्तंभ लेख प्राप्त नहीं हुआ है। तो अशोक के टोटल सात स्थानों से स्तंभ लेख प्राप्त हुआ है। कौन कौन से हैं वो स्तंभ लेख हम लोग देख लेते हैं, मैंने यहाँ लिख रखा है। तो अशोक के जो सात स्तंभ लेख है ना वो छह स्थानों से प्राप्त हुए हैं। जो प्रथम और द्वितीय स्तंभ लेख हैं वो प्रयाग अथवा कौशाम्बी स्तंभ लेख के रूप से जाने जाते हैं, जो कि प्रयाग से प्राप्त हुआ है। प्रयाग मतलब वही प्रयाग जो कि कुछ समय पहले तक इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था और अब फिर से उसको जो है प्रयागराज कर दिया गया है। देखो जो प्रयाग है ना, जब अकबर प्रयागराज गया तो उसने प्रयागराज का नाम रख दिया इलाहाबाद, और अब जो है कुछ समय पहले ही इलाहाबाद को फिर से प्रयागराज कर दिया गया है, तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। तो प्रयाग यहाँ से जो है अशोक के स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं। पहले ना ये कौशाम्बी में था, ये जो स्तंभ लेख है प्रयाग स्तंभ लेख कौशाम्बी में था, और उसको बाद में फिर प्रयाग में ला करके स्थापित किया गया। और इसी प्रयाग स्तंभ लेख में समुद्रगुप्त का प्रसिद्ध प्रयाग प्रशस्ति भी उल्लेखित है, जिसको हरिसेन ने लिखा है। इसके अलावा मुगल बादशाह जहांगीर, उसने भी ना इसमें अपना एक लेख खुदवाया है। तो ये तीन शासकों के नाम आप याद रखेंगे प्रयाग स्तंभ लेख में। और प्रयाग स्तंभ लेख में अशोक के दो अभिलेख हैं, ध्यान रखेंगे, दो स्तंभ लेख हैं, पहला स्तंभ लेख, दूसरा स्तंभ लेख। और इसी प्रयाग स्तंभ लेख में अशोक की एकमात्र पत्नी कारुवाकी और उसके पुत्र तीवर का उल्लेख मिलता है, जो कि उसकी जो पत्नी थी ना कारुवाकी, उसने आ, कुछ जो बौद्ध भिक्षुओं को भूमि वगैरह दान वगैरह दिया था, तो उसका उसमें उल्लेख मिला है। इसी कारण इसको रानी अभिलेख भी बोला जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि अशोक के किस लेख को रानी अभिलेख बोला जाता है, तो इसी प्रयाग स्तंभ लेख को। इसके बाद जो तीसरे नंबर में आता है दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख, चौथे में आता है दिल्ली टोपरा, उसके बाद रामपुरवा, लौरिया नंदगढ़ और लौरिया अरराज। ये जो तीनों हैं, लौरिया नंदराज, लौरिया नंदगढ़, लौरिया अरराज और रामपुरवा, कहाँ पर हैं? बिहार के चंपारण्य में। और ये जो दिल्ली मेरठ दिल्ली टोपरा है ना, ये दिल्ली के फिरोज शाह कोटला से प्राप्त हुई हैं। लेकिन ये जो दोनों स्तंभ लेख हैं, दिल्ली मेरठ दिल्ली टोपरा, पहले एक मेरठ में था और ये वाला टोपरा में था। तो ये मेरठ और टोपरा से दिल्ली कैसे आ गए होंगे? अपने आप तो चल के नहीं आए होंगे। तो दिल्ली सल्तनत का एक शासक हुआ तुगलक वंश का, फिरोज शाह तुगलक। उसको पुरानी चीजों से बड़ा प्यार था। उसको पता चला मेरठ में, टोपरा में ऐसा कोई लेख है पत्थर पे लिखा हुआ, तो उसने जो है उन लेखों को वहां से निकलवाया और अपने दिल्ली मंगवाया। दिल्ली में फिरोज शाह कोटला उसने बनवाया था, तो वहां उसको स्थापित करवाया। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और ये जो दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख है ना, इसी को 1750 में एक ब्रिटिश अधिकारी टी कैंथलर उसने खोजा था। तो ये चीज भी ध्यान रखेंगे। वही एक और चीज याद रखिएगा कि अशोक के अभिलेखों को पढ़ने का श्रेय सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप को जाता है, जिसने 1837 में अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। अशोक के अभिलेखों की भाषा क्या होती थी? उस समय जो भाषा चलती थी पाली, प्राकृत, तो इसकी जो भाषा होती थी पाली होती थी। और जो लिपि होती थी ब्राह्मी लिपि होती थी, कुछ खरोष्ठी में भी प्राप्त हुई है पाकिस्तान वाले क्षेत्र में। इसके अलावा ग्रीक, आर्माइक, इन भाषाओं में भी इसके लेख प्राप्त हुए हैं। विशेष करके जो अफगानिस्तान है ना, अफगानिस्तान उस तरफ ग्रीक आर्माइक लिपि में इसके लेख प्राप्त हुए हैं और पाकिस्तान में खरोष्ठी लिपि में और ब्राह्मी लिपि में भारत में जितने भी लेख मिले हैं सब ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं लिखी जाती थी और जो खरोष्ठी लिपि है वो दाएं से बाएं लिखी जाती थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी एक रचना संस्कृत के पंच महाकाव्यों में से नहीं है? पंच महाकाव्य क्या होता है? पंच महाकाव्य तो देखो, महाकाव्य एक होता है जो कि एक जैसे रामायण हो गया, महाभारत हो गया, ये महाकाव्य है।
इसमें मतलब महाकाव्य मतलब एक वृहद, उसमें जो है कोई भी अगर आप कथा लिख रहे हो तो उसका जो कैरेक्टर होगा, उसका जो नायक होगा वो एक देवता होगा या बहुत चरित्रवान कोई क्षत्रिय शासक होगा, उसके जीवन के हर पहलुओं को उसमें लिखा जाएगा। जैसे कि कहानी होता है ना, वो एक घटना उसमें समाहित होती है, वहीं जो उपन्यास होता है उसमें बहुत सारी चीज़ें समाहित होती है। तो एक तरह से उपन्यास से ही महाकाव्य हम लोग बोल सकते हैं। उपन्यास महाकाव्य में भी जीवन के हर पहलुओं का वर्णन होता है, जैसे कि रामायण में देख लो, महाभारत में देख लो। तो ऐसे ही पांच महाकाव्यों को, संस्कृत के पांच महाकाव्यों को पंच महाकाव्य कहा जाता है। ये मतलब बहुत ज्यादा स्पेशल है। तो आपको बताना है कि नीचे जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से कौन सा एक पंच महाकाव्य के अंतर्गत नहीं आता है। तो देख लेते हैं। तो पहला है कुमार संभवम, जो कि महाकवि कालिदास जी द्वारा लिखा गया है। उसके बाद अगला है किरातार्जुनियम, जिसको कि भारवी ने लिखा है। फिर है नैषधीय चरित, नैषधीय चरित या नैषधीय चरितम, इसको किसने लिखा है? श्री हर्ष, श्री हर्ष ने लिखा लिखा है। वो वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन नहीं, एक अलग से हुआ था श्री हर्ष। कई सारे लोग ना इसको हर्षवर्धन की रचना मान लेते हैं, तो ये श्री हर्ष है, ये अलग था। उसके बाद मेघदूत, मेघदूत किसकी रचना है? महाकवि कालिदास जी की। तो यहां पर ना जो तीन है, कुमार संभवम, किरातार्जुनियम और नैषधीय चरितम, ये तीनों पंच महाकाव्य के अंतर्गत आते हैं। लेकिन जो मेघदूत है भाई, ये तो महाकाव्य ही नहीं है, महाकाव्य ही नहीं है तो पंच महाकाव्य में कहां शामिल हो जाएगा? ये क्या है? खंड काव्य है। मैंने बताया था कि जो महाकवि कालिदास जी हैं उनकी सात रचनाएं हैं, उनमें से तीन नाटक हैं, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम और एक क्या था, मालविकाग्निमित्रम। ये तीन नाटक हैं और दो महाकाव्य हैं, कुमार संभवम और एक है रघुवंशम। कुमार संभवम में क्या दिया हुआ है? भगवान शिव और पार्वती और उनके पुत्र कार्तिकेय, इन तीनों का जो है उसमें वर्णन मिलता है कुमार संभवम में। और रघुवंशम में जो रामायण उसका जिक्र मिलता है। तो ये महाकाव्य है। उसके बाद किरातार्जुनियम और नैषधीय चरित, ये भी महाकाव्य है। अच्छा, महाकवि कालिदास जी की दो रचनाएं, एक तो मेघदूत हो गया और एक ऋतुसंहार, ये दोनों खंड काव्य है। तो पंच महाकाव्य हम लोग देख लेते हैं कौन कौन से हैं पंच महाकाव्य, आप लोग याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। रघुवंशम महाकवि कालिदास जी की, कुमार संभवम ये भी महाकवि कालिदास जी की, किरातार्जुनियम ये भारवी जी ने लिखा है, नैषधीय चरितम श्री हर्ष द्वारा लिखा गया है। उसके बाद शिशुपाल वध ये माघ द्वारा लिखा गया है। तो इन पांचों संस्कृत महाकाव्यों को पंच महाकाव्य की श्रेणी में रखा जाता है। तो पांचों के नाम याद रखेंगे, पूछे जाने की संभावना बनती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने गुरिल्ला युद्ध का प्रयोग नहीं किया था? गुरिल्ला युद्ध क्या होता है? गुरिल्ला युद्ध जो गोरिल्ला होता है ना, जो बंदर की एक प्रजाति होती है गुरिल्ला, जिसको बहुत ज़्यादा समझदार प्रणाली प्रणाली नहीं, समझदार प्राणी माना जाता है। तो उनका उन्हीं से ये प्रेरित है गुरिल्ला युद्ध। वो लोग मतलब अचानक से अटैक करेंगे और जंगल में छुप जाएंगे। तो ऐसे ही एक जो है युद्ध कला है जिसमें क्या होता है कि जो अपने शत्रु को छुप करके जो है जंगल में कहीं छुप जाओ, पहाड़ियों में कहीं छुप जाओ, और जब शत्रु आ रहा है, शत्रु की सेना आ रही है, तो अचानक से हमला कर दो, अचानक से हमला कर दो, ताबड़तोड़ अटैक करो और तुरंत जो है गायब हो जाओ। यही क्या है गुरिल्ला युद्ध। जो शत्रु है उसको सचेत होने का मौका ही मत दो। मतलब कि मान लो शत्रु आ रहा है और अचानक से निकले, अटैक कर दिए, मारकाट मचाए, शत्रु जो है समझे कि भाई किधर से अटैक हुआ है, करना क्या है, किधर मारना है, किधर भागना है, किधर लड़ना है, वो सोचे उससे पहले ही शत्रु को नुकसान पहुंचा करके भाग जाओ और शत्रु जो है हक्का बक्का दिखते रहेगा। और फिर से जो है कुछ समय बाद फिर से अटैक कर दो, फिर से शत्रु को जो है चकित करो, फिर से छुप जाओ। तो ऐसे में क्या होता था, जो शत्रु है उसको बहुत ज्यादा क्षति होता था, बहुत ज्यादा नुकसान होता था, और जो गुरिल्ला युद्ध कर रहे हैं उनको उतना ज्यादा नुकसान नहीं होता था। तो गुरिल्ला युद्ध कुछ इस तरह से किया जाता था। तो हमारे भारतीय इतिहास के बहुत सारे शासकों ने इस गुरिल्ला युद्ध का प्रयोग किया था और अपने शत्रुओं को छकाए रखा था। तो किन्होंने किया था, आ, किसने नहीं किया था, ये पूछ रहा है ना। तो तीन लोगों ने किया रहा होगा। बाजीराव प्रथम जो कि पेशवा थे मराठा साम्राज्य के, इन्होंने गुरिल्ला युद्ध किया था। गुरिल्ला युद्ध से इन्होंने बहुत सफलताएं प्राप्त की थी। मलिक अंबर कौन था भाई ये मलिक अंबर? तो अहमदनगर का ये वजीर था मलिक अंबर, और इसने भी ना गुरिल्ला युद्ध किया था मुगलों के विरुद्ध, काफी सफलता इसको प्राप्त हुई थी। टीपू सुल्तान मैसूर का शासक था भाई, इसने कोई गुरिल्ला युद्ध नहीं किया था अंग्रेजों को, हालांकि इसने हालत खराब करके रख दी थी, लेकिन गुरिल्ला युद्ध जैसी कोई नीति इसने नहीं अपनाई थी। छत्रपति शिवाजी महाराज, भाई ये तो गुरिल्ला युद्ध के बिल्कुल मतलब माहिर थे और गुरिल्ला युद्ध को इन्होंने नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा दिया था। इनके समय में जो औरंगजेब था ना, उन्होंने औरंगजेब ने छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध बहुत सारी सेनाएं भेजी, लेकिन जो छत्रपति शिवाजी महाराज थे गुरिल्ला युद्ध के जरिए मुगल सेना को साफ करके रख देते थे। अचानक से अटैक करते, पहाड़ों में जंगलों में वापस छिप जाते थे। जो मुगल सेना थे ना, उनको समझ में ही नहीं आता था कि भाई हो क्या रहा है, ये लोग आ कहाँ से रहे हैं, जा कहाँ रहे हैं। एक तो एक जो मुगल सैनिक थे उनके लिए दक्कन एक नया जगह था, बाकी जो मराठे थे छत्रपति शिवाजी महाराज और उनके जो सैनिक थे उनके लिए जो दक्कन का जो क्षेत्र है वो कोई नया नहीं था, वहीं पर वो बड़े हुए थे, वहीं पले बड़े थे, तो रोज का उनका वहाँ आना जाना सब कुछ था, तो सब क्षेत्र से वो परिचित थे, तो काफ़ी इनको सफलता मिली। इसके अलावा ना महाराणा प्रताप, उन्होंने भी गुरिल्ला युद्ध का प्रयोग किया था मुगलों के विरुद्ध। तो टीपू सुल्तान यहाँ आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, सैंधवकालीन किन पुरा स्थलों से अग्नि वेदिकाओं के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता के वे पुरा स्थल कौन से हैं जहां पर अग्नि वेदिकाएं प्राप्त हुई हैं। अग्नि वेदिका होता क्या है भैया? तो देखो, आप लोगों ने रामायण, महाभारत या किसी भी धार्मिक सीरियल में या पिक्चर में आप लोगों ने देखा होगा कि जो ऋषि मुनि है ना, वो जो यज्ञ हवन कर रहे होते हैं और बीच में ना आग जल रही होती है, और जो आग जहां जल रही होती है वो एक कुंड जैसा होता है, कुछ इस टाइप का होता है।
इस टाइप का होता है ना, ऐसा कुछ होता है। यहाँ बीच में ऐसा छेद होता है जिसमें आग जल रहा होता है। इसके चारों तरफ जो है ऋषि मुनि बैठे हुए होते हैं और वो मंत्र वंत्र पढ़ते रहते हैं, और उस जो जहाँ आग जल रहा होता है कुंड, वहां पर फिर दुनिया भर की चीजें डालते रहते हैं, ओम नमः स्वाहा ऐसे कर करके। तो उसको ही क्या बोला जाता है, अग्नि वेदिका। तो आपको बताना है कि सैंधवकालीन किस पुरा स्थल से अग्नि वेदिका प्राप्त हुई है। तो कहां से मिला है? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो? न न न न भाई, यहां से तो नहीं मिला है ऐसी भी कोई भी चीज। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो हालांकि सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थलों में से एक है, या कहें सर्वश्रेष्ठ स्थल है। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो काफी बड़ा स्थल है, हड़प्पा भी वैसे ही है, और सबसे पहला खोजा गया जो पूरा स्थल है वो हड़प्पा ही है, जिसको किसने खोजा था? रा, राय, रा, क्या नाम था उनका, दयाराम साहनी जी ने खोजा था हड़प्पा को। वहीं मोहनजोदड़ो को राखाल दास बनर्जी ने। दोनों स्थल कहाँ पर है? पाकिस्तान में है। जो हड़प्पा है ये पाकिस्तान के पंजाब क्षेत्र के मांटगोमरी जिले में है, और मोहनजोदड़ो जो है पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में है। अगर मोहनजोदड़ो की बात करें तो ये सिंधु नदी के तट पर है और हड़प्पा रावी नदी के तट पर। ये सब भी पूछा जाता है। दूसरा बोल रहा है हड़प्पा, भाई यहाँ से तो नहीं मिला है। लोथल, लोथल कहाँ पर है? गुजरात में है, भोगवा नदी के तट पर रंगनाथ राव द्वारा इसको खोजा गया है। और लोथल की जो खास बात है, यहां से एक बंदरगाह मिला है, डॉकयार्ड, जहां पर बाहर से आने वाली जहाजें रुका करती रही होगी। देखो जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे, इनका जो है विदेशों से व्यापारिक संबंध थे, तो विदेशों से उस समय समुद्र से चलते हुए नाव वगैरह आते थे जो कि लोथल में रुकते थे। तो ये प्रमुख व्यापारिक केंद्र था। तो यहां से क्या मिला है? गोदीवाड़ा बोलो या डॉकयार्ड बोलो या बंदरगाह बोलो या पत्तन बोलो, तो वो यहां से मिला। इसके अलावा ना ये जो अग्नि वेदिका है ये भी लोथल से मिला है, हड़प्पा से नहीं मिला है। अगला दिया है लोथल और कालीबंगा। तो लोथल हमने देख लिया, कालीबंगा कहां पर है? ये अपने राजस्थान, राजस्थान के गंगानगर जिले में, लेकिन वर्तमान समय में ये हनुमानगढ़ जिले के अंतर्गत आता है, क्योंकि हनुमानगढ़ जिला जो लगभग उन्नीस सौ चौरानवे में शायद ये गठित हुआ था, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है, लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में मेरे ख्याल से गंगानगर से हनुमानगढ़ जिले को अलग करके नया जिला बनाया गया। तो अगर हनुमानगढ़ बोले तो हनुमानगढ़ आप लगा सकते हैं। तो वहां है कालीबंगा। कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां। काली मतलब काला, बंगा, बंगा मतलब बैंगल, अंग्रेजी में बैंगल बोलते हैं ना, तो काले रंग की चूड़ियां। तो यहां से क्या क्या मिला है? जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है, अलंकृत ईंटें मिला है, भूकंप के साक्ष्य मिले यहां से, पता नहीं भूकंप के साक्ष्य कैसे मिले होंगे, और यहां से भी अग्नि वेदिकाएं मिला है। तो आपका जो राइट आंसर यही होगा।
क्योंकि यहाँ मोहनजोदड़ो दिया है, यहाँ से तो मिला नहीं है, कालीबंगा से हालांकि मिला है। तो लोथल और कालीबंगा वे स्थल है जहां से अग्नि वेदिकाओं के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो ये जो है आपका आंसर ये रहा। तो आज का जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को ये सीरीज कैसा लग रहा है, इसको जो है आगे बढ़ाना चाहिए या इसको रोक देना चाहिए, और इसमें क्या परिवर्तन क्या सुधार करने चाहिए, आप लोग अपने कमेंट के माध्यम से मुझे बता सकते हैं। और इस वीडियो में आपको कहीं भी कुछ भी डाउट लगा हो, किसी क्वेश्चन का मैंने गलत आंसर किया हो, तो आप लोग मुझे उसे भी बताइएगा, मैं उसको जो है सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। अच्छा, मुझे एक चीज़ याद आ रहा है, जो इस सीरीज का जो दूसरा नंबर का वीडियो था ना, जिसमें किसी क्वेश्चन में कैंपबेल का जिक्र था, कैंपबेल, तो मैंने शायद ना कैंपबेल का संबंध अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से बताया था। हाँ, ये वैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जुड़ा हुआ है कैंपबेल, लेकिन मैंने शायद बोला था कि जो कैंपबेल है उसको ग्वालियर भेजा गया था झांसी की रानी के विरुद्ध। तो ये थोड़ा सा मुझसे मिस्टेक हो गया था, कैंपबेल को नहीं भेजा गया था, ह्यूरोज को भेजा गया था, ह्यूरोज। और ये जो कैंपबेल था ना, इसकी नियुक्ति हुई थी कानपुर और लखनऊ में। कानपुर और लखनऊ में विद्रोह को दबाने का काम कैंपबेल को सौंपा गया था। तो वो जो दूसरे नंबर का जो वीडियो था ना, उसमें कहीं है कैंपबेल, तो आप लोग इसको सुधार लीजिएगा। और ये थोड़ा मुझसे मिस्टेक हो गया था तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। और आप लोग बताया करिएगा ऐसी कोई गलती होती है तो, ताकि मैं उसको सुधार कर सकूं। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।